Hello friends, welcome to Yogita's kitchen. आज हम एक ऐसा स्वीट बनाएँगे जिसे बनाना बहुत ही आसान है और ये सिर्फ़ 10 मिनट में बन जाएगा। और वो है सबका पसंदीदा Sooji ka Ladoo. Sooji ka Ladoo बनाने के लिए सबसे पहले एक कढ़ाई में पाव कप घी डाल लीजिए और घी मेल्ट होने के बाद इसमें थोड़ा सा काजू और किशमिश डाल लेते हैं और थोड़ा सा बादाम और पिस्ता को भी काट कर डाल लेते हैं और काजू का कलर गोल्डन ब्राउन होने तक और किशमिश फूलने तक हमें इसे भून लेना है। तो यहाँ दोनों हो चुके हैं। अब इसमें हमें सूजी डालना है। तो उसके लिए मैं यहाँ दो कप सूजी डाल रही हूँ। ये 400 ग्राम है। सूजी डालने के बाद इसे पाँच से छः मिनट तक मीडियम फ्लेम में भून लीजिए। भूनते समय सूजी को लगातार मिलाते रहिए, वरना ये जल जाएगा। तो पाँच से छः मिनट के बाद सूजी का कलर थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन हो जाएगा और वो थोड़ा फूल भी जाएगा। फिर इसमें ढाई कप चीनी डाल लेते हैं। ये 300 ग्राम है। चीनी को डालने के बाद इसे लो फ्लेम में अच्छे से मिला लीजिए। चीनी मेल्ट होने तक हमें इसे मिला लेना है। फिर इसमें आधा स्पून इलायची पाउडर डालकर मिला लीजिए। तो मैंने यहाँ मिला लिया है। अब इसमें मैं 150 ml दूध डाल रही हूँ। मैंने यहाँ दूध को उबाल के और रूम टेम्परेचर में ठंडा करके लिया है और दूध को थोड़ा थोड़ा डालकर हमें मिलाना है। हमें सूजी को ना ज़्यादा गीला करना है और ना ही सूखा रखना है, तो उसके लिए दूध जितना चाहिए सिर्फ उतना डालकर मिला लीजिए। तो देखिए मैंने यहाँ दूध को डालकर मिला लिया है, सिर्फ इसी तरह होना चाहिए। अब इस सूजी में से थोड़ा सा लेकर हमें गोल बना लेना है। तो देखिए मैंने यहाँ थोड़ा सा सूजी लेकर उसका हाथों का इस्तेमाल करते हुए लड्डू बना लिया है। इसी तरह बनाना है। अब इसे एक प्लेट में रख लेते हैं। इसी तरह बाकी की सूजी में से भी लड्डू बना लीजिए। आप अपने हिसाब से लड्डू का साइज़ बना सकते हैं। पूरे Sooji ka Ladoo बनाने के बाद बस Sooji ka Ladoo परोसने के लिए तैयार हो गया। तो मैं आपको एक लड्डू तोड़कर दिखाती हूँ। ये देखिए कितना tasty और yummy लग रहा है। इसमें जो नट्स हमने डाला है वो इसे और भी tasty बनाएगा और बच्चों को बहुत ही पसंद आएगा। tasty है, इजी है और हेल्दी भी है। तो आप भी इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिए और अगर आपको ये लड्डू पसंद आए तो Yogita's Kitchen को SUBSCRIBE कर लीजिए और पास में बेल आइकन को भी क्लिक कर लीजिए ताकि मेरे सारे वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिल सकें। धन्यवाद।